इस समय हम खड़े हैं महान पार्श्व गायक किशोर कुमार जी के मकान में। किशोर कुमार यहाँ पर पैदा हुए थे, यहीं पर उनका जन्म हुआ था। आइए आज हम आपको दिखाते हैं वो स्थान जहाँ पर किशोर कुमार जी का जन्म हुआ था। ये खंडवा शहर के मुख्य बाजार बॉम्बे बाजार में स्थित इनका मकान है, गांगुली हाउस इसका नाम है। चलिए आइए आपको हम रूबरू कराते हैं किशोर कुमार दा के जन्म स्थान से। ये है खंडवा मध्य प्रदेश का मुख्य बाजार बॉम्बे बाजार। इसी मुख्य मार्ग पर आज भी खड़ा है महान गायक किशोर कुमार का बंगला। मुख्य बाजार में होने से गांगुली हाउस आज पूरी तरह दुकानों से घिर चुका है। पहली नज़र में यह राहगीरों को नज़र ही नहीं आता। जर्जर हो चुके इस भवन में प्रवेश करते ही सबसे पहले नज़र आती है किशोर दा की तस्वीर और पास ही एक तख्ती लगी हुई है जिस पर लिखा है बिना इजाज़त फोटो निकालना मना है। इस बरामदे को पार कर जब हम अंदर जाते हैं तो गांगुली हाउस की भव्यता का एहसास होने लगता है, लेकिन समय के थपेड़ों की मार इस इमारत पर साफ साफ नजर आने लगी है। साइड का गलियारा पार कर जब हम अंदर पहुंचते हैं तो किसी उजाड़ किले सा दृश्य नजर आता है। भूतल से लेकर पहले माले तक भवन पूरी तरह जर्जर हो चुका है। यहाँ खरपतवार से जंगल जैसा दृश्य दिखाई देने लगा है। देखरेख के अभाव में भवन अब अपनी उम्र पूरी कर चुका है और किसी भी दिन ये मकान ढह सकता है। सागौन की मजबूत लकड़ियों से बने जीने से होकर जब हम ऊपर जाते हैं तो इस भवन की भव्यता नजर आने लगती है। साथ ही समय की मार भी इस पर साफ साफ देखी जा सकती है। पहले माले पर तीन बड़े कमरे बने हुए हैं। इस समय जो कमरा और इसमें पलंग दिखाई दे रहा है, इसी पलंग पर चार अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को फिल्मी दुनिया के नए सितारे का उदय हुआ था। इस नए नक्षत्र का नाम आभास कुमार गांगुली रखा गया। इस कमरे में कभी गूंजी किलकारियां बाद में करोड़ों हिंदुस्तानियों के दिलों की धड़कन बन गई। किशोरदा की याद में खंडवा में ये स्मारक बनवाया गया था। अभी हम खड़े हुए हैं किशोरदा के स्मारक पर। ये एक सुंदर और रमणीय स्थान है। यहाँ पर लोग रोज आते हैं किशोरदा के दर्शन करने के लिए। यहाँ आकर के लोग टहलते हैं, किशोरदा को याद करते हैं, उन्हें गुनगुनाते हैं। किशोर कुमार खंडवा को जितना प्रेम करते थे, खंडवा भी उतना ही प्रेम उनसे करता था।
वे जब भी खंडवा आते अपने यार दोस्तों के गले में हाथ डालकर बॉम्बे बाजार और बुधवारा बाजार की गलियों में घूमा करते थे। खंडवा से उन्हें बेहद लगाव था। वे अपना अंतिम समय इसी शहर में बिताना चाहते थे। किशोरदा की यादों को अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए खंडवा नगर निगम ने चार अगस्त दो हज़ार आठ को उनकी समाधि से कुछ ही दूरी पर किशोर कुमार स्मारक का लोकार्पण करवाया। ये स्मारक किशोरदा के प्रति खंडवा शहर की अगाध मोहब्बत का प्रतीक है। इस स्मारक में एक थिएटर भी बनाया गया है, जिसमें उनके जन्म और अवसान दिवस पर उनके गीतों का प्रदर्शन किया जाता है। खंडवा इंदौर मुख्य मार्ग पर स्थित यह स्मारक किशोर कुमार और खंडवा के प्रेम का इजहार करता नजर आता है। किशोर कुमार को अब भारत रत्न दिए जाने के लिए खंडवा से मांग उठने लगी है। वहीं उनके जर्जर हो चुके भवन को जन्म स्मारक के रूप में विकसित किए जाने की मांग भी शहरवासी बरसों से कर रहे हैं। किशोर कुमार की मंशा अनुरूप खंडवा में एक ऑडिटोरियम बनाया गया है, जिसका नाम गौरी कुंज रखा गया है। ये नाम किशोर कुमार के माता और पिता का मिला जुला रूप है।
इस समय मैं खड़ा हूँ स्वर्गीय किशोर कुमार की समाधि पर। किशोर कुमार की अंतिम इच्छा थी कि उनके मरणोपरांत उनकी पार्थिव देह को खंडवा लाया जाए और यहीं पर उसका अंतिम संस्कार किया जाए। उनके निधन के बाद उनके शव को खंडवा लाया गया। यहाँ पर एक भव्य चल समारोह निकाला गया था उनकी शव यात्रा का। उसके बाद इंदौर रोड स्थित इस स्थान पर, इस मुक्ति धाम पर उनका अंतिम संस्कार किया गया।
किशोरदा ने उन्नीस सौ छियालीस से लेकर उन्नीस सौ सत्तासी तक के अपने इकतालीस साल के फिल्मी सफ़र में आठ फिल्मफेयर अवार्ड जीते हैं। उन्नीस सौ संतानवे में मध्य प्रदेश सरकार ने इस महान गायक की याद में किशोर अलंकरण की घोषणा की, जो हर साल चार अगस्त को खंडवा में आयोजित भव्य समारोह में दिया जाता है। किशोर कुमार ने प्लेबैक सिंगर के रूप में जितनी ख्याति हासिल की, उतनी ही शोहरत उन्होंने एक्टर और डायरेक्टर के रूप में भी हासिल की। इसके साथ ही उन्होंने गीतकार, स्क्रीन राइटर और प्रोड्यूसर के रूप में फिल्म इंडस्ट्रीज में अपनी सेवाएं दी। किशोर कुमार का एक गीत जो रिलीज़ नहीं हुआ था, वो दो हज़ार बारह में एक करोड़ छप्पन लाख रुपए में नीलाम हुआ। इसी बात से हम किशोरदा की ख्याति का अंदाज़ा लगा सकते हैं। किशोरदा अपनी जन्मस्थली को हमेशा हर जगह याद करते थे। वे जब भी कहीं कोई प्रोग्राम देते थे तो वहाँ अपना परिचय kishore kumar khandwa wala कहकर ही दिया करते थे। वे अपने अंतिम समय में खंडवा में आकर बसना चाहते थे और अपने बाल सखाओं के साथ मौज मस्ती करना चाहते थे, लेकिन किस्मत ने ऐसा होने नहीं दिया। तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तासी को अट्ठावन साल की उम्र में यह सितारा ब्रह्म में लीन हो गया। खंडवा में इनकी समाधि पर आज भी साल में दो बार मेले लगते हैं।
कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। किशोर कुमार के इसी सुंदर गीत के साथ आप मुझे दीजिए इजाज़त। मैं हूं आपका दोस्त आसिफ सिद्दीकी। मैं आपके सामने और हाजिर होता रहूँगा इसी तरह के और नए वीडियो लेकर के। तो मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।
Audio Jungle.